कैसे हैं आप लोग? बढ़िया। तो बेटा हम लोग आज बात करेंगे ECLIPSE की, ग्रहण की, क्योंकि आज है 25 अक्टूबर और आज हम देखेंगे बेटा कि ग्रहण होता कैसे है, ग्रहण लगता कैसे है और ये कितने प्रकार के होते हैं। तो आज बेटा इसको हम लोग बहुत ही डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे और बहुत कुछ नया बताने की कोशिश करेंगे। तो आइए चलते हैं बेटा। अभी बात करेंगे हम लोग ECLIPSE में जो ग्रहण है, ECLIPSE का मतलब ग्रहण होता है, जो कि एक इंग्लिश वर्ड है, ठीक है। हिंदी में इसको हम लोग ग्रहण कहते हैं। ग्रहण का सीन क्या है बेटा, ये एक एस्ट्रोनॉमिकल टर्म कह सकते हैं, यानी कि ये एक आप आकाशीय कुछ क्या कहते हैं बेटा मोशंस होते हैं। जब प्लैनेट्स में, सन में तो मोशन होते नहीं बेटा, प्लैनेट्स में, अर्थ की पोजीशंस में, मून के पोजीशंस में जब ये <clears throat> अलग अलग जगह पे शिफ्टिंग होती है, क्योंकि आपको पता ही है बेटा कि सोलर सिस्टम के अंदर एक्सेप्ट सन हर एक चीज़ क्या है बेटा, मोशन में है। अब आप सोचेंगे कि एक्सेप्ट सन, तुरंत गूगल करेंगे, लेकिन मैं कहने का पूरा बात समझेंगे बेटा, ठीक है। सन एक्सेप्ट करने का मतलब only in the solar system, यानी सोलर सिस्टम के रिस्पेक्ट में सन क्या है बेटा, सन रेस्ट में है, ठीक है, यानी कि सेंटर में है, और बाकी सारे के सारे प्लैनेट उसके साथ वो क्या कर रहे हैं, मोशन कर रहे हैं, ठीक है। वैसे हमारा जो सन है वो भी मोशन कर रहा है, लेकिन उसका रिस्पेक्ट बढ़ा है बेटा, यानी कि जब हम किसी और के रिस्पेक्ट में, यानी कई दूसरे हम सोलर सिस्टम के बारे में चर्चा करेंगे तो उस केस में हमारा सन भी क्या है, मोशन में है। लेकिन हम अपने सोलर सिस्टम की चर्चा करें तो उस केस में सन हमारे क्या है बेटा, दूसरे प्लैनेट की एक्सपेक्टेंसी में, अपेक्षा में वो क्या है, रेस्ट में है, ठीक है। तो अभी क्या है कि ECLIPSE हो गया ग्रहण, और ग्रहण होते हैं बेटा दो तरह के। अब जैसा कि मैंने बताया कि जो ग्रहण होते हैं बेटा वो होते हैं astronomical phenomena बेटा, ठीक है, astronomical phenomena बेटा, ठीक है। ये हो गया अंतरिक्षीय कुछ प्रक्षेपण, जब चीज़ें होती रहती हैं अपने जगह से पोजीशन में परिवर्तन होते रहते हैं, उसी को हम लोग एस्ट्रोनॉमिकल कहते हैं, ठीक है बेटा। तो ये एक astronomical phenomena, इसको बोलते हैं ECLIPSE. वो होते हैं दो तरह के, कौन कौन से, एक होता है सोलर और एक होता है बेटा लूनर। सोलर क्या होते हैं, तो Solar Eclipse को कहते हैं बेटा हिंदी में सूर्य ग्रहण, यानी सूर्य ग्रहण करने का मतलब जिसपे सूर्य पे ग्रहण लगे, ठीक है, यानी सूर्य का इंपॉर्टेंस यहाँ पे ज़्यादा हो जाता है बेटा Solar Eclipse में। और लूनर के केस में क्या हो जाता है, लूनर केस में मून की इंपॉर्टेंस ज़्यादा हो जाती है बेटा, तो उस केस में हम लोग lunar Eclipse कहते हैं। अब इन दोनों में सबसे इंपॉर्टेंट जो टर्म आता है बेटा वो होता है shadow. shadow क्या होता है, shadow, ठीक है बेटा। shadow का मतलब होता है परछाई, क्या है, परछाई कहते हैं बेटा इसको, ठीक है। shadow मतलब परछाई, और इस shadow का बहुत अहम रोल होता है इन दोनों एक्लिप्सेस के अकर होने में, यानी जब भी दोनों अकर होते हैं वहाँ पे shadow के कारण, मतलब shadow ही बहुत बड़ा अहमियत अपना रोल अदा करता है। अब कैसे करता है उसी को हम लोग भी ध्यान देते हैं बेटा, ठीक है।
तो अभी हम लोग जब देखेंगे कि Solar Eclipse में जब हम लोग बात करते हैं सबसे पहले सोलर की, तो सोलर केस में होता क्या है, सबसे पहले केस जानना बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। इस केस में सोलर केस में होता है कि जो सन है, ठीक है बेटा, और जो मून है और वो जो अर्थ है, वो कुछ इस तरह का स्टेट में आ जाते हैं बेटा, ठीक है। सोलर केस में सन मून अर्थ, यानी सन एक तरफ, अर्थ एक तरफ और बीच में आ जाता है बेटा मून। इस तरह का जब केस होता है तो इसको बोलते हैं हम लोग Solar Eclipse का केसेस, ठीक है बेटा। और लूनर के केस में बात करें तो लूनर केस में बेटा सन, अर्थ और मून, बेटा ये केस हो जाता है, ठीक है। तो सोलर केस में सन, मून, अर्थ और लूनर केस में सन, अर्थ और मून, ठीक है। अब इसमें सबसे पहले जो सोलर की चर्चा करेंगे कि आज जो 25 अक्टूबर है बेटा, ठीक है, 25 जो अक्टूबर है, आज के दिन हम Solar Eclipse देखने वाले हैं, ठीक है बेटा। आज Solar Eclipse होगा, लगभग इसकी टाइमिंग है इंडियन, मतलब लगभग इसका बेटा विजन जो है वो नॉर्दर्न पोल रीजन से बिल्कुल वेस्ट एशिया और साउथर्न एशिया के तरफ आपको देखने को मिलेगा, जिसमें इंडिया भी कवर होगा, अरब कंट्रीज कवर होंगे, अफ्रीका के कंट्रीज कवर होंगे, ये सारे कंट्रीज, कुछ अटलांटिक के भी पार्ट्स और कुछ पैसिफिक ओशंस के भी पार्ट कवर होंगे। और इन रीजन्स में जो भी आएंगे वो उन्हें Solar Eclipse दिखेगा, जिन्हें आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये इसी रीजन में ये आपको दिखने वाले हैं। तो ये रीजन जो आप देख रहे हैं बेटा ना, जहाँ पे लाइनें ऐसे ऐसे जा रही हैं, उन लाइनों में वो लाइनें बता रही हैं कि कैसे कैसे विजिबिलिटी हमें Solar Eclipse की होने वाली है, ठीक है बेटा। वैसे बहुत सारी न्यूज़ एजेंसी यानी न्यूज़ जो चैनल्स होते हैं उसमें आप देख सकते हो कि ये सब चीज़ें का एक्सपेक्टेड एकदम एग्जैक्ट टाइम वहाँ पे आपको बताया जाएगा। I think तो बेटा लगभग 4:30 से 4:35 से लगभग स्टार्टिंग है, अप्रॉक्सीमेटली 4:30 या 4:35 से स्टार्टिंग है, और ये लगभग एक घंटे डेढ़ घंटे तक अप्रॉक्सीमेट चलेगा, 6:30 या 6:35 तक। लेकिन वो हर जगह एक ही समय में नहीं दिखेगा, क्योंकि बेटा जैसा कि अर्थ एक स्फेरिकल पार्ट है तो हमें जैसे जैसे मून का पोजीशन चेंज होगा वैसे वैसे हमको दिखेगा। और एक और बता दूं बेटा कि ये जो 25 अक्टूबर यानी आज वाली जो क्या कहते हैं बेटा, ये जो Solar Eclipse होने वाली है वो पार्शियल होने। पार्शियल का मतलब क्या होता है बेटा? पार्शियल का मतलब होता है ना कि पूरी तरह से जो सन है वो नहीं ढक पाएगा बेटा, ठीक है। बहुत बहुत कम सन ढकेगा, मतलब कि ECLIPSE तो अकर होगी लेकिन काफ़ी कम मात्रा में होगी, मतलब कि उसका जैसे पूरा सन नहीं ढकेगा बेटा, हल्का हल्का सन कटा हुआ हमें देखने को आज मिलेगा। तो हम उसे लाइव भी उस समय आपको दिखाने की कोशिश करेंगे बेटा, ठीक है। तो आइए हम लोग वापस आते हैं, क्योंकि इंडिया में तो दिखेगा बेटा, ठीक है। तो <clears throat> वापस आते हैं हम लोग बेटा, तो यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट बनता है, तो ये है आपका यहाँ पे सन मून अर्थ वाले में। तो यहाँ पे बेटा मैंने एक तो डायमेंशन करके दिखाया है, और साथ में आप यहाँ ऊपर भी देख सकते हैं बेटा साइड में कि क्या कहते हैं कि एक 3D hologram में और एक जो क्लियर इमेज कहते हैं जिसको बेटा, ठीक है, जो इमेज, गूगल इमेज के प्रयोग से मैंने आपको यहाँ पे बेटा दिखाने की कोशिश करी है, वो भी आप ठीक है। तो सबसे पहले हम बेसिक चीज़ों को समझ लेते हैं। तो ये है सन, ये है अर्थ, और अर्थ में होता है बेटा, अर्थ की ऑर्बिट के, अर्थ में के चारों तरफ एक ऑर्बिट होती है जो मून की ऑर्बिट होती है, उसमें मून क्या करता है, रोटेट करता रहता है, ठीक है। अब ये केस कब आता है, तो ये केस आता है जब होता है सन मून अर्थ। देखो सन मून अर्थ है तो सन मून अर्थ, यानी जब ये वाला केस होता है तो होता क्या बेटा, सन से जो आने वाली लाइट है ना, सन से जो लाइट आती है, ठीक है, उसको मून क्या कर लेता है, ढक लेता है। और मून का जो shadow है बेटा, ठीक है, मून के द्वारा जो सन की लाइट ढकी गई है उससे क्या होता है कि मून का shadow हो जाता है बेटा, ठीक है। और कहाँ पड़ता है मून का shadow, वो पड़ता है बेटा अर्थ के सरफेस पे। और जब अर्थ के सरफेस पे मून का shadow पड़ता है उसी को कहते हैं हम लोग बेटा Solar Eclipse. क्या कहते हैं, Solar eclipse. एग्जाम्पल तो बेटा कभी ना ये सन है मान चलो, और जब ECLIPSE होता है कुछ ऐसा ECLIPSE दिखता है बेटा, ठीक है, कुछ ऐसा ECLIPSE, मतलब सन जो है ये इतना कट जाता है, इतना कटने का मतलब चाकू से नहीं कटता बेटा, ठीक है, इतने पार्ट के आगे क्या आ जाता है, मून आ जाता है। अब मून के आने की वजह से ये वाला पार्ट हमें दिखाई नहीं देता सन का, केवल ये वाला पार्ट हमें दिखता है, और इसी सीन को कहते हैं बेटा हम लोग ECLIPSE. कौन सा, Solar Eclipse कहते हैं। क्लियर। तो ये था बेटा ECLIPSE का पार्ट। सोलर वाले केस में क्या होता है, मून क्या करता है बेटा, सन से आने वाली जो रोशनी है उसको ढक देता है, ढकने की वजह से परछाई पड़ती है, और परछाई के फॉर्म में बेटा हमें वो चीज़ देखने को मिलती है ECLIPSE के फॉर्म में, ठीक है बेटा। किस फॉर्म में उसको कहते हैं हम लोग, ECLIPSE कहते हैं, ठीक है। तो वही से आने वाली लाइट है, ठीक है, सन से आने वाली लाइट है। जैसे मान चलो बेटा ये है, यही ले लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से देखो बेटा, यहाँ से इस ऑब्जेक्ट की वजह से जो यहाँ सामने से रोशनी आ रही है वो मेरे चेहरे पे कुछ हिस्से पे नहीं पड़ रही है, इसी को कहते हैं बेटा ECLIPSE, ठीक है। तो ये जो बीच में होता है वो मून होता है, एक तरफ सन होता है और एक तरफ अर्थ होता है, तो ये कंडीशंस क्रिएट होती है बेटा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा, इसी को कहते हैं हम लोग क्या बेटा, इसी को कहते हैं हम लोग आपके कंडीशन कहते हैं बेटा Solar Eclipse. क्लियर हो बेटा Solar Eclipse. और आज की डेट भी पता है, आज एकदम मन से उस चीज़ को ऑब्जर्व करेंगे और हम आपको लाइव दिखाने की कोशिश उस पर करेंगे बेटा, ठीक है। तो ये था सोलर का पार्ट। अब हम बात करते हैं बेटा lunar Eclipse. lunar Eclipse क्या होता है, इसको बोलते हैं हिंदी में चंद्र ग्रहण बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा इसको, चंद्र ग्रहण। अब इसमें क्या होता है चंद्र ग्रहण में, तो चंद्र बेटा कि इस केस में ना ये जो मून का पोजीशन बेटा चेंज हो जाता है, ठीक है।
होता है बेटा।
ये मून कहाँ जाता है, ये मून यहाँ आ जाता है बेटा, ठीक है। ये मून यहाँ नहीं, मून ज़्यादा बड़ा हो गया बेटा, ठीक है, अर्थ से बड़ा हो गया, ये मून यहाँ आ जाता है, ठीक है। और इस कंडीशन में होता क्या है कि इस कंडीशन में बेटा ना जो सन की लाइट होती है वो अर्थ पे आके टकराती है, ठीक है। सन की लाइट आके अर्थ पे टकराती है पर मून पे नहीं टकराती है, जिस वजह से जो अर्थ का shadow होता है ना बेटा, अर्थ का shadow वो किस पे पड़ता है, अर्थ का shadow मून के ऊपर पड़ता है। और इस केस को कहते हैं हम लोग lunar Eclipse. क्या बोलते हैं इसको बेटा, lunar Eclipse बोलते हैं। इस केस में सन, अर्थ और मून हो जाता है बेटा, सन, अर्थ और मून हो जाता है, इसको बोलते हैं lunar Eclipse. और इस केस में हमें चंद्र ग्रहण का आभास होता है, ठीक है बेटा। तो ये हो गया हमारे सामने बेटा दो तरह के एक्लिप्सेस की पूरी कंप्लीट जानकारी। lunar Eclipse को भी यहाँ देख सकते हैं, गूगल इमेजेस का मैंने प्रयोग करके आपको दिखाने की कोशिश करी है और कुछ 3D holograms भी मैं आपको बेटा दिखा दिया मैंने, ठीक है। तो इन होलोग्राम्स की मदद से आप ये समझ पाएंगे कि ये ECLIPSE occur कैसे करते हैं, होते कैसे हैं, कुछ सोलर कुछ लूनर। वैसे एक साल में बेटा, एक साल में ये दो बार होता है, ठीक है। एक ईयर के अंदर ये दो बार अकर करते हैं, दो से अधिक भी हो सकते हैं, डिपेंड करता है क्या कंडीशन है, पर मेनली एक साल में दो बार ऐसा होता है जब सन, अर्थ और मून तीनों के तीनों एक लाइन में हमें देखने को मिलते हैं, जिसमें से दो में से एक बार होता है बेटा चंद्र ग्रहण और एक बार अक्सर होता है सूर्य ग्रहण। तो दोनों के जो चांसेस बेटा प्रोबेबिलिटी है वो है 50-50% जिसमें एक बार चंद्र और एक बार सूर्य ग्रहण ही होता है, ठीक है बेटा। तो ये था हमारा बेटा रिक्वायर्ड ECLIPSE ग्रहण और कैसे ग्रहण होते हैं, क्या बेसिक चीजें हैं, एक खगोलीय फिनोमेना है बेटा। अब ये हो जाता है बेटा समाप्त, ठीक है। चलते हैं बेटा, जय हिंद। मिलेंगे कुछ और भी इंटरेस्टिंग बातों के संग या फिर कुछ एक्सपेरिमेंटल प्रोडक्ट के संग।